नमस्कार साथियों और मित्रों, आप लोग कैसे हैं? साथियों, आज हम आप सबके लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही ज़बरदस्त सेशन लेकर के आए हैं और इस सेशन में हम कोई एक यूनिट नहीं, दो यूनिट नहीं, तीन यूनिट नहीं, चार पाँच यूनिट को हम कवर करेंगे और वो भी हंड्रेड प्रतिशत कंटेंट के साथ। इनमें से आपके जो भी क्वेश्चन, कोई भी एग्जाम हो, चाहे वनडे हो, सीजीएल हो या समीक्षा अधिकारी हो या टीचिंग का कोई टेट, CTET या सुपर टेट हो, हर एग्जाम में आपको इस टॉपिक से, इस यूनिट से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाने वाला है। हंड्रेड प्रतिशत इसी से ही क्वेश्चन आने वाला है, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। मित्रों, आप सभी लोग केवल और केवल धैर्य बना करके इस पूरे सेशन को एक बार में देखने का प्रयास करिएगा और कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा। जो इम्पोर्टेंट आपको लगे उसको अंडरलाइन करते हुए नोट जरूर करिएगा। तो इस तरह से आज का वीडियो चलिए स्टार्ट करते हैं हम, और जिसमें आपको मिलने वाला है चार पाँच यूनिट का सारा का सारा कंटेंट, और इस कंटेंट को पूरी हंड्रेड प्रतिशत जो सिक्योरिटी है मैं देता हूं कि अगर इतना आप याद कर लेते हैं तो इससे बाहर संविधान में आपसे किसी भी वनडे एग्जाम या टीचिंग एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का सेशन। मित्रों, मैं ज्ञानालय के लिए आपको एक इतना सलाह देना चाहता हूं कि यदि आप ज्ञानालय चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, पहले सब्सक्राइबर हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इस पर आपको एक से एक वीडियो हर जो है एग्जाम के लिए मिलते रहते हैं और इस वीडियो को आप पूरी तरह से फ्री में पाते हैं। यदि आप इस वीडियो को देखें और देखने के बाद आपको पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करने का कोशिश करिएगा। साथियों, यदि आप इस वीडियो में जो पढ़ाया जा रहा पीडीएफ है इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप ज्ञानालय के इस टेलीग्राम से जुड़ करके वहां से इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मित्रों, आइए हम लोग चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। साथियों, मैं डी कुमार आपका ज्ञानालय प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम लोग जो स्टार्ट करने चल रहे हैं यह इस मास्टर वीडियो सीरीज का तीसरा पार्ट है। तीसरे पार्ट के अलावा ये दो पार्ट जो हो चुके हैं सेशन, दो सेशन हो चुके हैं, उसको यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जा करके उसको ज़रूर देखिएगा। और इस वीडियो में आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र से लेकर के और नीति निदेशक तत्व तक का आगे का हम लोगों का जो होगा वो देखा जाएगा, मौलिक कर्तव्य को भी। तो इस तरह से आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये सेशन। साथियों, इसमें जो पहला जो लाइन है आपका राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र का, उसमें आप देख रहे हैं कि भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार जो दिया गया है वह किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है, वो अनुच्छेद तीन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अलावा दूसरी लाइन है कि भारत के संसद के अंतर्गत राज्यों की सीमाओं को परिवर्तित करने की शक्ति जो प्राप्त है वो किसको प्राप्त है, तो संसद को ही प्राप्त है। किसी भी राज्य की सीमा में परिवर्तन करना हो, उसके घटाना हो, उसको बढ़ाना हो, किसी राज्य को बड़ा करना हो, किसी राज्य को तोड़ना हो, कुछ भी करना हो तो वह किसको प्राप्त है शक्ति, केवल और केवल संसद को प्राप्त है। ठीक है साथियों, तो इस चीज को आप याद रखिएगा। दूसरा, नए राज्य के गठन की शक्ति किसको प्राप्त है, तो संसद को ही प्राप्त है। फिर यही लाइन आ गई। आगे देखिएगा, एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने अथवा नए राज्य की स्थापना करने की कार्यपालिका शक्ति जो है वो किसमें निहित है, वो संसद में निहित है। हमने आपको एक ही लाइन में बता दिया कि किसी राज्य की सीमा में परिवर्तन करना हो, उसको कम करना हो, उसको बढ़ाना हो, उसको कई भागों में तोड़ना हो, उसमें कोई राज्य मिलाना हो, कुछ भी करना हो तो ऐसी शक्ति जो प्राप्त है वह केवल और केवल भारतीय संसद को ही प्राप्त है, किसी दूसरे को नहीं। ठीक है, राज्य इसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता है, राज्य इसमें अपना प्रस्ताव दे सकता है। ठीक है, अगर केंद्र नहीं मानता है तो उसके लिए राज्य कुछ नहीं कर सकता है। ये सारी शक्ति संसद में ही निहित है। आगे हम लोग देखते हैं साथियों, आगे की जो लाइन है, एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने और नए राज्य की स्थापना करने की कार्यपालिका शक्ति संसद में निहित है। दूसरा है, संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत क्या है? भारत जो है वो राज्यों का संघ है, यूनियन है। ठीक है साथियों, आगे देखिएगा, यदि भारतीय संघ में एक नए राज्य का सृजन किया जाना है तो संशोधन करना आवश्यक होगा। कहां पे संशोधन करना पड़ेगा? प्रथम अनुसूची में। अब प्रथम अनुसूची में क्या है? इसमें है राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र, क्षेत्र यानी कि उसके क्षेत्र में परिवर्तन जब कर रहे हैं तो आपको अनुसूची एक में ही परिवर्तन करना पड़ेगा, जहां पे लिख दिया गया है कि इसका राज्य और इसका जो संघ राज्य क्षेत्र है इसका सीमा यहाँ यहाँ पे है। तो अगर आप कहीं किसी राज्य के सीमा में परिवर्तन कर रहे हैं तो यहीं पर आकर के आपको परिवर्तन करना पड़ेगा कि अब इसको इस, इस तरह से किया जाता है। ठीक है साथियों, आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिएगा, भारत में संघ शासित जो प्रदेश हैं वह कितने हैं? वो आठ हैं। आठ कौन कौन से प्रदेश हैं उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। आगे हम लोग देखते हैं, आगे है लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए सीटें कितनी आरक्षित हैं? तो बीस आरक्षित हैं जो कि केंद्र शासित प्रदेशों के लिए हैं। इस टाइम पे अगर जम्मू और कश्मीर और जो है लद्दाख को भी जोड़ दिया जाए तो इसमें ये बढ़ जाएगा। जम्मू कश्मीर को और लद्दाख को अगर निकाल करके किया जाए तो ये बीस सीटें थी।
आगे देखिएगा, संघ राज्य क्षेत्र है अंडमान निकोबार द्वीप समूह, दमन दीव, पांडिचेरी, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़ और इसके अलावा आपका दादर नगर हवेली। हमने आपसे कहा था कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर कमेंट करते हैं आप तो उसमें से आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पे आपने क्या कमेंट किया था। अंडमान निकोबार है कि नहीं है, दमन दीव है, और इसके बाद जो है पुडुचेरी, लद्दाख और इसके बाद जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली। आगे देखिएगा, राज्य पुनर्गठन आयोग ने 1 नवंबर 1956 को कितने राज्य और संघ राज्य क्षेत्र बनाए थे? तो उस टाइम पर 14 राज्य और 6 संघ राज्य क्षेत्र बनाए थे 1 नवंबर 1956 को। ठीक है साथियों, वह राज्य जिसकी राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया, वह राज्य जिसकी राजधानी का नाम स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद अभी तक नहीं बदला गया, तो वह राज्य जो है साथियों आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी जो है हैदराबाद के स्थान पर अब अमरावती प्रस्तावित है, लेकिन यह अभी भी हैदराबाद जो है यह हैदराबाद ही है। आपको ये पता होगा कि हमने जब इसके पहले वाले वीडियो में बताया था हैदराबाद के बारे में इतिहास की हैदराबाद का विलय कैसे हुआ था, तो उस टाइम पर भी हैदराबाद का नाम हैदराबाद ही था। ठीक है साथियों, तो इस तरह से हैदराबाद आज भी हैदराबाद है, तब भी हैदराबाद था। आगे देखिएगा, दिल्ली है एक केंद्र शासित प्रदेश है। दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा जो दिया गया कब, किस संशोधन के तहत दिया गया? तो उनहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दिया गया था। एनसीआर या आप कहें राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र, एनसीआर यानी कि एनसीआर नेशनल और कैपिटल और रीजन, ये एनसीआर है जो कि आप देखेंगे कि दिल्ली के सटे हुए राज्य के कुछ जिलों को मिला करके यह बनता है। एनसीआर में केवल और केवल दिल्ली ही नहीं है, बल्कि दिल्ली से सटे हुए जो राज्य हैं उनके कुछ जिलों को भी मिलाया गया है। दिल्ली की बात की जाए तो केवल दिल्ली है। ठीक है साथियों, तो इस चीज़ को आप जानते रहिएगा। आगे देखते हैं, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का जो दर्जा दिया गया वो उनहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा दिया गया। इसके अलावा आगे देखिएगा कि कुछ कथन दिए गए हैं जो कि सही कथन है। उनमें से पहला कथन है कि गोवा को 1987 में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। दीव खंभात की खाड़ी में एक द्वीप है। अब ये देखिएगा खंभात की खाड़ी कहाँ पे है, ये है खंभात की खाड़ी। कहाँ पे है? ये है खंभात की खाड़ी, ये वाली, और यहीं पर दीव स्थित है। क्या है? दीव स्थित है, ये यहीं पर, ठीक है। दीव देखेंगे यहाँ पे है, दमन देखेंगे यहाँ पर है। तो दीव जो है यही खंभात की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे है दमन और दीव को भारतीय संविधान के छप्पनवें संशोधन द्वारा गोवा से अलग कर दिया गया था। अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, दमन दीव जो है वो भारतीय संविधान के छप्पनवें संशोधन द्वारा गोवा से अलग कर दिया गया। यानी कि साथियों इसके पहले जो था गोवा पर क्या था, गोवा और ये जो जहाँ जहाँ पर फ्रांसीसी शासन कर रहे थे उनको क्या किया गया था, एक स्टेट के रूप में, एक जो है क्षेत्र के रूप में जाना जाता था। लेकिन छप्पनवें संविधान संशोधन के द्वारा जब गोवा को जो है इससे अलग किया गया तो क्या किया गया, दमन दीव दूर था, गोवा दूर था, तो इसलिए इनको दमन दीव को एक में मिला दिया गया था। अब जो है क्या किया गया, अब इस टाइम पे दमन दीव एवं दादर नगर हवेली अगर आप देखेंगे तो इन सभी को मिलाकर के एक बनाया जाता है। तो इन सबको आप देखते रहिएगा, आगे जो करंट में बनते रहते हैं। आगे देखिएगा, सिक्किम को विधिवत भारत संघ के एक पूर्ण राज्य के रूप में सम्मिलित किया गया छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा। राज्यों का भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का जो सही कालानुक्रम है वो क्या है? ये राज्य दिए गए हैं और इनका कालानुक्रम भी ये सही ही है। पहले नागालैंड को प्राप्त हुआ, फिर हरियाणा को, फिर सिक्किम को और फिर अरुणाचल प्रदेश को। आगे देखिएगा, ये राज्य फिर अभी आएंगे सन के साथ में, डेट के साथ में। भारतीय राज्यों का उनके निर्माण के कालानुक्रम क्या सही है? तो इनका कालानुक्रम क्या है साथियों, पहले सिक्किम का किया गया, फिर अरुणाचल प्रदेश का, फिर छत्तीसगढ़ का, फिर झारखंड का। ये आपको पता होगा, छत्तीसगढ़ झारखंड दो हज़ार दो, सॉरी दो हज़ार। अब आगे देखिएगा, यहाँ पर वही चीज़ें आ भी जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ का जो गठन किया गया एक नवंबर 2000 को किया गया। वहीं उत्तराखंड का जो गठन किया गया था वो 9 नवंबर 2000 को किया गया था, ठीक है। आगे देखिएगा, विकल्प में दिए गए राज्यों का जो गठन का किया गया वर्ष था वो कौन-कौन सा है। अब इसमें वर्ष आपको मिलाना है, राज्य और उसके गठन का वर्ष क्या है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आंध्र प्रदेश साथियों जो है यह उन्नीस सौ तिरपन में गठित हुआ था और उन्नीस सौ तिरपन में या आप कहें कि भारत का सबसे पहला राज्य जो कि भाषा के आधार पर गठित हुआ तो वह आंध्र प्रदेश था। साथियों आंध्र प्रदेश का मांग जो था वो कांग्रेस के ही पोट्टू श्रीरामुलु ने किया, जो कि कांग्रेस के कार्यकर्ता थे, और वो अनशन पर बैठे और काफ़ी दिनों के अनशन के बाद जो है वो जब उनकी डेथ हो गई तो उस डेथ के बाद हमारे तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू आनन फानन में तुरंत आंध्र प्रदेश के गठन की घोषणा कर दी भाषा के आधार पर। और उस गठन के जस्ट बाद ही तिरपन में ही एक क्या करते हैं, आयोग का गठन करते हैं, जिस आयोग का काम होता है कि भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए सुझाव देना। अब यह आयोग क्या करता है, सुझाव देता है और उस सुझाव के बाद उन्नीस सौ छप्पन में क्या किया जाता है, भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाता है। अब इस आधार पर जो राज्यों का गठन किया गया उसमें से चौदह राज्य बनाए गए साथियों और छह संघ राज्य क्षेत्र बनाए गए थे। इस चीज़ को आप जानते रहिएगा। आगे देखिएगा, हरियाणा का गठन जो किया गया उन्नीस सौ छियासठ में किया गया। हिमाचल प्रदेश का गठन जो किया गया उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया। नागालैंड का जो गठन किया गया एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को किया गया। मेघालय का जो गठन किया गया वह इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया। इसको साथियों मेघालय को अगर याद करना चाहते हैं तो उन्नीस सौ बहत्तर को आप इस तरह से भी मेघालय को देख सकते हैं कि मेघालय जो है ये पूर्वी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश से सटा हुआ है। जब पूर्वी पाकिस्तान से बांग्लादेश बना तो यानी कि इकहत्तर हुआ होगा, इकहत्तर के बाद इसका गठन किया गया, ये मान करके चलिएगा। तो कभी भी अगर मिलान करने के लिए आता है तो आप कम से कम इकहत्तर प्लस में आप जाएंगे तो बहत्तर तक आप अनुमान लगा ले जाएंगे, इकहत्तर माइनस में मत जाइएगा, तो इससे कुछ अनुमान आपका लगेगा, ठीक है। और अगर पूरा याद हो जाता है इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर तो बहुत अच्छा है। आगे देखिएगा अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को गठित किया गया, उन्नीस सौ सत्तासी को गठित किया गया। महाराष्ट्र का जो गठन किया गया वो उन्नीस सौ साठ को किया गया। गुजरात की अगर बात आ जाए तो भी आप वही करिएगा, उन्नीस सौ साठ को किया गया। राजस्थान की बात है तो उन्नीस सौ छप्पन में गठित किया गया, ठीक है साथियों। इस तरह से आपका जो बाद में राज्य गठित किए गए चौदह और प्लस छः के अलावा जो गठित किए गए वो ये राज्य गठित किए गए थे, ठीक है साथियों, जो कि उन्नीस सौ छप्पन के बाद वाले थे। छप्पन के बाद मतलब इसमें आंध्र प्रदेश तो पहले ही किया गया था, छप्पन के बाद मतलब यहाँ पे छाछठ आ रहा है, जो ये भी आ रहे हैं वो छप्पन के बाद वाले वो इसमें किए गए थे, ठीक है। आगे देखिएगा, कुछ सत्य कथन दिए गए हैं, उनमें से कौन-कौन से हैं उनको पढ़ करके आप जानेंगे कि गोवा को दमन और दीव से अलग किया गया है। अभी हमने पढ़ा ऊपर ही कि गोवा को जो है दमन और दीव से अलग किया गया था। आगे देखिएगा, बम्बई राज्य गुजरात और महाराष्ट्र में विभाजित किया गया, ये भी बात सही है। अभी हमने ऊपर बताया कि उन्नीस सौ साठ में महाराष्ट्र अलग हुआ, अलग हुआ या बना, बना तो कब बना, उन्नीस सौ साठ में बना, किस तरह से बना, तो वह बम्बई प्रांत जो था उसी से दो अलग-अलग राज्य बने, जिसमें से एक गुजरात हुआ तो दूसरा महाराष्ट्र हुआ, ठीक है साथियों।
आपको ये पता होगा कि जब अंग्रेज़ों का शासन था तो इस तरह से था, यह एक बम्बई प्रांत था, यह एक मद्रास प्रांत था, यह एक कलकत्ता प्रांत था। तो बम्बई प्रांत को ही दो भागों में जब डिवाइड किया गया तो एक गुजरात बन गया, एक महाराष्ट्र बन गया। 1960 में ये किया गया था। आगे हम लोग देखते हैं, आगे है हिमाचल प्रदेश पहले संघ शासित प्रदेश की सूची में था, तो ये भी बात सही है। हिमाचल प्रदेश क्या था, पहले संघ शासित क्षेत्र था, बाद में इसको प्रदेश का दर्जा दिया गया, ऊपर हम लोगों ने देख लिया। आगे देखिएगा, उल्फा उग्रवादी संबंधित हैं, तो उल्फा जो उग्रवादी हैं साथियों ये पूर्वोत्तर में सक्रिय रहते हैं, जो कि असम में ज़्यादा हैं। ठीक है, आगे देखिएगा, पीपुल्स वार ग्रुप नामक आतंकवादी संगठन कहाँ पे स्थित है, तो ये आंध्र प्रदेश में है। कावेरी जल विवाद के अंतर्गत कौन-कौन से राज्य आते हैं, तो ये साथियों जितना आप इंपॉर्टेंट लगा सकें उतना इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, प्लस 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 इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। तो कौन-कौन से राज्य हैं जो कावेरी जल विवाद से संबंधित हैं, तो उसमें से पहला कर्नाटक हो जाता है, दूसरा तमिलनाडु हो जाता है, तीसरा पांडिचेरी हो जाता है, चौथा केरला हो जाता है। इसमें फिर से देखिएगा, आप जब इस तरह से मैप में आते हैं तो पहले यहाँ पे आप जानते हैं केरल है, तो केरल को मान लीजिए, फिर केरल से कर्नाटक, कर्नाटक से तमिलनाडु, तमिलनाडु से यहाँ मान लीजिए क्या हो जाए पांडिचेरी। तो इस तरह से यह इतने राज्यों से संबंधित है, राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित है, चार। आगे देखिएगा, भारत के सॉरी भाषा के आधार पर राज्यों के गठन है, तो राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना जो की गई थी कब की गई थी, तो उसको हमने पहले ही बता दिया था, उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था, जब वो राज्य गठित हुआ आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में, तभी ही इसका गठन कर दिया गया था। और डेट जो है यहाँ पर उनतीस दिसंबर था साथियों, डेट याद कर लीजिएगा। आगे है, भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम जो गठित हुआ राज्य था वो कौन था, हमने पहले बताया आंध्र प्रदेश था। आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में गठित किया गया, कब किया गया, उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। साथियों जितना भी हम पढ़ा रहे हैं इसमें देख रहे हैं आप बार बार रिपीट हो रहे हैं, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी रिपीट होंगे, विश्वास करिए आप। और जितना भी हम पढ़ा रहे हैं इससे बाहर नहीं आएगा, आप इसको कंसंट्रेट होकर के पढ़ते जाइए, बस पढ़ते जाइए। आप देखते देखते आपने देखा कि एक यूनिट हम लोगों ने कवर कर दिया, अब हम लोग चल रहे हैं दूसरे यूनिट पर। मित्रों यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा, आपको लग रहा है कि आपके लेवल का हम पढ़ा रहे हैं, कुछ कंटेंट आपको दे रहे हैं, तो प्लीज़ साथियों एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आगे चलते हैं हम लोग।
नागरिकता वाले टॉपिक को पढ़ते हैं और यह जो टॉपिक है ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग रहता है कि कौन हमारा हमारे देश का नागरिक होगा, कौन नहीं होगा, अगर नहीं है तो कैसे बन सकता है, अगर है तो उसकी नागरिकता कैसे छीनी जा सकती है। इस तीन पॉइंट पर हम लोग अपना ध्यान केंद्रित करेंगे। आइए देखते हैं भारतीय संविधान का जो प्रदान करता है, भारतीय संविधान वो कैसा प्रदान करता है, एकल नागरिकता की व्यवस्था करता है। लेकिन साथियों कुछ देश ऐसे भी हैं जहां पर दोहरी नागरिकता की बात होती है। दोहरी नागरिकता वाले जैसे हैं यूएसए। यूएसए में वहाँ पर जैसे हम लोग हैं उत्तर प्रदेश के हैं और इसके बाद इंडिया के भी हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ किसी एक स्टेट के जो है वहाँ स्टेट की भी नागरिकता उनके पास रहती है, उसके साथ साथ वहाँ यूएसए की भी नागरिकता होती है। यानी कि अगर हम लोगों का देखा जाए उदाहरण के तौर पर, तो हम लोगों के पास उत्तर प्रदेश की भी नागरिकता हो और भारत की भी नागरिकता हो, तो हम लोगों का जो नागरिकता होगी वह दोहरी नागरिकता हो जाएगी। लेकिन हम लोगों के पास क्या है, एकल नागरिकता है और वो है भारत की नागरिकता। ठीक है साथियों, आगे हम लोग चलते हैं। भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है कैसे? तो वह जन्म के द्वारा, देशीकरण के द्वारा। देशीकरण का मतलब यह है साथियों कि किसी देश को अपना लेते हैं जब आप, तो उसके द्वारा, तो अगर आप भारत को ही अपना लेते हैं तो उसके द्वारा, या किसी भूभाग को सम्मिलित कर दिया जाए, जैसे सिक्किम को बाद में सम्मिलित किया गया था तो सिक्किम में रहने वाले लोगों को भी भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। तो इस तरह से अगर किया जाता है तो भारत की नागरिकता उनको मिल सकती है इतने लोगों को। आगे हम लोग देखते हैं, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के अंतर्गत यह भारतीय कार्ड धारक जो प्रवासी नागरिक के रूप में पंजीकृत होने के लिए अर्ह हैं वह कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। एक वयस्क बच्चा जिसके अभिभावक भारतीय नागरिक हों वह हो सकता है। दूसरा, भारतीय नागरिक की विदेशी मूल की पत्नी हो सकती है। उसके बाद आगे देखिएगा, आगे है एक व्यक्ति का परपोता परपोती जो दूसरे देश का नागरिक है किंतु जिसके पितामह या पितामही, मातामह या मातामही संविधान लागू होने के समय भारतीय नागरिक थे, तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, वो पंजीकृत कराने के लिए आर्य हो सकते हैं, योग्य हो सकते हैं। ठीक है साथियों, मित्रों, यदि आप ज्ञानालय पर पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ ज्ञानालय चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब हम वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और तुरंत आप उस वीडियो को देख सकें। यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं जो हम पढ़ा रहे हैं तो इसको ज्ञानालय के टेलीग्राम चैनल से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा साथियों। आगे हम लोग चलते हैं।
आगे है सही कथन के बारे में कह रहा है कि सही कथन कौन-कौन सा है। तो सही कथन यही है कि नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा की प्रादेशिक मांगों को देखते हुए भारत के संविधान में अनुच्छेद 371 ए से लेकर 71 आई तक अंतर्विष्ट किया गया है। तो साथियों, इसका मतलब क्या होता है, इसको हम आपको समझाते हैं। इसका मतलब यह है कि इन राज्यों ने कुछ मांग किया कि हमको कुछ विशेष दिया जाए अधिकार, तो उस विशेष अधिकार को देने के लिए इन अनुच्छेदों को रखा गया। जैसे आप एक अनुच्छेद से बहुत परिचित होंगे, वह अनुच्छेद जो है अनुच्छेद 370 है, जो कि जम्मू कश्मीर के लिए था। तो जम्मू कश्मीर को भी कुछ विशेष प्रावधान दिए गए थे, लेकिन वो विशेष प्रावधान ऐसे थे जो भारत से ही पूरी तरह से उसको अलग कर दे रहे थे, इसलिए इसको ख़त्म किया गया। लेकिन ये जो हैं ये पूरी तरह से भारत से इनको अलग नहीं करते हैं, इनको जोड़े रखते हैं और उसके साथ साथ कुछ इनको प्रोत्साहित करने के लिए, इनके विकास के लिए कुछ इनको अधिकार विशेष दिए जाते हैं। तो उससे भारत की अखंडता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन इस 370 से भारत की अखंडता पर प्रभाव पड़ रहा था, इस वजह से इसको ख़त्म किया गया। आगे हम लोग देखते हैं दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार कहाँ पे किया गया। हमने आपको पहले ही बता दिया कि यूएसए में स्वीकार किया गया है। नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने में कौन सक्षम है, तो वो संसद ही बनाएगी कानून कि कौन नागरिक होगा कौन नहीं नागरिक होगा। साथियों, ये सेशन पूरी तरह से आज हम लोग कवर करेंगे और इसमें से दो कवर कर चुके हैं, दो और बाकी हैं, लेकिन जो दो और बाकी हैं वो बहुत बड़े-बड़े जो हैं टॉपिक हैं, तो इसको आप बिना स्किप किए हुए और बिना जो है बंद किए हुए पूरा आज एक ही बार में एक कसम खा लीजिए कि आज एक ही वीडियो में मुझे चार टॉपिक कवर करना है तो करना है। इस तरह से कवर करते हुए आप आज और आज ही हंड्रेड प्रतिशत इस टॉपिक को कवर कर जाएंगे, जो कि आपका है पहला राज्य एवं संघराज्य क्षेत्र, दूसरा है नागरिकता, तीसरा है मूल अधिकार, चौथा है नीति निर्देशक तत्व और पांचवा है या चौथे का ए ही आप माने तो वह है मौलिक कर्तव्य। इतने टॉपिक को आज हम लोग पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं तीसरा टॉपिक। साथियों, तीसरा टॉपिक जो हम लोगों का है वह है मूल अधिकार। मूल अधिकार का पहला लाइन हम लोगों के सामने है कि भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट का नेहरू रिपोर्ट ने समर्थन किया था।
यहाँ पर बात सही है साथियों कि मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान में शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट जो है ने समर्थन किया था। नेहरू रिपोर्ट में समर्थन किया गया था कि भारतीयों को जो है मूल अधिकार दिया जाए। लेकिन अब साथियों ये तो लाइन हमने आपके लिए पढ़ दिया, अब आपको ये बताना है कि नेहरू रिपोर्ट जो था यह इस रिपोर्ट की अध्यक्षता कहें या इस समिति की जो अध्यक्षता किए थे वह कौन थे। विकल्प आपके सामने हम दो रख दे रहे हैं, पंडित नेहरू या मोतीलाल नेहरू। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करेंगे। चलिए, नेहरू रिपोर्ट, नेहरू समिति के अध्यक्ष कौन थे, आप कमेंट करिए। आगे देखते हैं, संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालयों को। साथियों आपको ये पता होगा कि अनुच्छेद 32 को हमारे जो कि संविधान निर्माता कहे जाते हैं डॉक्टर अंबेडकर, मूल आत्मा कहा था। क्यों? क्योंकि अनुच्छेद 32 ही मौलिक अधिकारों को जो संरक्षित करने का अधिकार देता है। मौलिक अधिकार का अगर हनन हो रहा तो अनुच्छेद 32 के तहत ही कोई नागरिक अपने अधिकार की मांग कर सकता है कोर्ट में, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट जा सकता है इससे, अनुच्छेद 32 से। आगे देखते हैं, मौलिक अधिकार है क्या है, वाद योग्य है कि नहीं है? तो वाद योग्य है साथियों। वाद योग्य का मतलब यह है कि कोर्ट में केस किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। तो ये कोर्ट में केस किया जा सकता है यदि आपके मौलिक अधिकार का हनन होता है तो। मौलिक अधिकार आपातकालीन स्थिति में निलंबित किए जा सकते हैं, हाँ किए जा सकते हैं, लेकिन सभी नहीं, कुछ, ठीक है। तो किए जाने की अगर बात आती है तो किए जाते हैं कुछ, तो ये बात सही है। भारतीय संविधान में नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। तो जो भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है वह अनुच्छेद 12 से 35 तक प्रदान किया गया है। अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक मौलिक अधिकार नागरिकों को दिए गए हैं। आगे हम लोग देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है, कौन लगाता है? अनुच्छेद 14। भारतीय संविधान के अनुच्छेदों में विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण कौन लगाता है? वो अनुच्छेद 14 लगाता है। समानता का अधिकार संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किसमें किसमें दिया गया है? तो अनुच्छेद 14 से 18 तक जो साथियों है, ये अनुच्छेद क्या है? समानता के अधिकार की बातें करते हैं। आगे देखिएगा, शिक्षण संस्थाओं में जिसमें गैर सरकारी गैर अनुदान प्राप्त भी सम्मिलित हैं, अन्य पिछड़ा वर्गों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षण की सुविधा प्रदान की गई है। किसमें? तो वह 15(5 में किया गया है। यानी कि साथियों कोई भी शिक्षण संस्थान है अगर, तो उसमें क्या किया जाता है, अगर से गैर ना, यहाँ पे ये जनजातियाँ हैं <coughs> और जो है अनुसूचित जातियाँ हैं, अनुसूचित जनजातियाँ हैं या अन्य पिछड़ा वर्ग हैं, उनका अगर वहाँ पे पूरा प्रतिनिधित्व नहीं है तो उनके आरक्षण की व्यवस्था की गई है। ये अनुच्छेद 15(5 में किया गया है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर क्या किया गया है, गैर सरकारी और सरकारी दोनों संस्थाओं की बात की गई है। गैर सरकारी और सरकारी, गैर सरकारी और सरकारी दोनों की बातें की गई हैं। आगे देखिएगा, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक क्षेत्रों में समान आधार पर निर्मित करने के उद्देश्य से राज्य असमान लोगों के लिए भिन्न व्यवहार कर सकता है। तो ये बातें सही हैं साथियों, क्योंकि जब कोई महिला हो या कोई बहुत गरीब हो तो उसको उभारने के लिए कुछ ना कुछ जो है असमान व्यवहार करना ही पड़ेगा कि जो बहुत ज़्यादा आगे है उसको कम प्रोत्साहित दिया जाए और जो बहुत पीछे है तो उसको ज़्यादा प्रोत्साहित दिया जाए, तो ये असमानता हो सकती है, लेकिन उसको समानता लाने के लिए किया जा रहा है। साथ में देखिएगा, समान लोगों में विधि समान होगी और समान रूप से प्रशासित की जाएगी। तो ए और बी दोनों सही है साथियों, और इसका स्पष्टीकरण भी ये सही से कर रहा है। आगे देखिएगा, संवैधानिक प्रावधानों को संघीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। अनुच्छेद तेरह, कौन सा अनुच्छेद तेरह ऐसा है जो संवैधानिक प्रावधानों को संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है। ठीक है, आगे देखिएगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का मुख्य उद्देश्य संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करना है मौलिक अधिकारों के संदर्भ में। मौलिक अधिकारों के संदर्भ में संविधान की क्या है, सर्वोच्चता सुनिश्चित करनी है, अनुच्छेद तेरह का कार्य है। आगे देखिएगा, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार चार अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है और वो चार अनुच्छेद कौन-कौन से हैं साथियों? स्वतंत्रता का अधिकार आपको पता है कि उन्नीस से बाईस तक है। अब आप बताइएगा समानता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है, हमने बताया आपको ऊपर। आगे देखिएगा, भारतीय न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार निगमन करने हेतु सक्षम किया। क्या किया? संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवादी शब्द, साथ में जो है ए को संविधान के अनुच्छेद चौदह के साथ मिलाकर पढ़ना, साथ ही ए को संविधान के अनुच्छेद सोलह के साथ में मिलाकर पढ़ना। इस तरह से मिलाकर पढ़ने पर क्या होता है, भारतीय न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार का अधिकार देने का जो है वहां से एक रास्ता निकलता है। आगे देखिएगा, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिषेध एक मूल अधिकार है जिसे वर्गीकृत किया गया, सॉरी किया जाएगा समानता के अधिकार के अधीन।
धर्म आदि के आधार पर विभेद जो अगर कोई करता है तो उस पर प्रतिषेध करना होगा, वो विभेद नहीं हो पाए, भिन्न जो भेदभाव है वो ना हो पाए, तो उसके प्रतिषेध के लिए जो है ये अनुच्छेद कौन सा है, ये हमारा अनुच्छेद पंद्रह है, समानता के अधीन है। समानता का अधिकार कहाँ से कहाँ तक है? समानता लाने के लिए हम लोगों का अधिकार जो है चौदह से अट्ठारह तक है, तो उसमें से पंद्रहवां वाला ऐसा है। अनुच्छेदों भारतीय संविधान में समा, समता का अधिकार पांच अनुच्छेदों में दिया गया है। फिर वही बातें आ गई चौदह से अठारह तक। भारतीय संविधान में जैसा निहित है, समता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित है। कानून के समक्ष समता, सामाजिक समता, अवसर की समता। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि कौन कौन सी समता लाई जा सकती है। कानून के समक्ष आपके समानता होगी, किसी के तरह के भेदभाव नहीं होगा, कानून के समक्ष सभी बराबर होंगे, चाहे नेता हो चाहे भिखारी हो। सामाजिक समानता होगी, समाज में सभी लोग समान दृष्टि से होंगे, कोई ये नहीं होगा कि ये आप जो है हिंदू हैं, आप मुस्लिम हैं, आप ये हैं, आप वो हैं, ठीक है। अवसर की समानता सभी के लिए होगी। तो ये चीज़ें हमारे संविधान में सम्मिलित की गई हैं। आगे देखिएगा, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो अनुच्छेद चौबीस है। आई सी सी पी आर के अनुसार अनुच्छेद डॉट डॉट द्वारा बाल अधिकार को सुरक्षित किया गया है, तो अनुच्छेद चौबीस के द्वारा आपने ऊपर पढ़ लिया। अस्पृश्यता का उन्मूलन किया गया है, अनुच्छेद सत्रह। अनुच्छेद सत्रह मतलब खतरा है, ठीक है, खतरा हम लोगों के लिए पैदा कर देते हैं कौन? बहुत बड़े लोग जो हो जाते हैं अपने आप में, कहते हैं ओ छी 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 छू मत, तो सत्रह को मानिएगा, ठीक है। आगे देखिएगा, न्यायालय, न्यायालय उपाधार, उपाधारित कर सकता है कि अपराध गठित करने वाला कोई कृत्य अस्पृश्यता के आधार पर किया गया था, यदि ऐसा अपराध डॉट डॉट के संबंध में किया गया है, अनुसूचित जाति के सदस्य के संबंध में अगर किया गया है। भारत में अस्पृश्यता का निवारण निम्न उपायों द्वारा किया जा सकता है, कानून बना करके, शिक्षा की उन्नति द्वारा और जन जागरण के द्वारा। आगे देखिएगा, मद्रास राज्य बनाम दोयन राजन उन्नीस सौ इक्यावन के मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के परिणाम स्वरूप जिस मौलिक अधिकार को संशोधित किया गया वह है भेदभाव के विरुद्ध अधिकार। ठीक है, भेदभाव के विरुद्ध अधिकार जो है वो किस केस में है? मद्रास राज्य बनाम देवन दोराय राजन उन्नीस सौ इक्यावन। आगे देखिएगा, अनुसूचित जाति अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति को मौलिक सामाजिक आर्थिक राजनीतिक सांस्कृतिक अधिकार दिया गया है, तो वह अनुच्छेद सत्रह के अधीन दिया गया है। साथियों, इसी में हमने अभी आपको बताया क्या कि छुआछूत, छुआछूत से क्या होगा, सत्रह से संबंधित होगा। आगे देखिएगा, भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता है, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद उन्नीस एक आ में। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि भारतीय संविधान में प्रेस की आज़ादी के लिए कोई ऐसा अनुच्छेद नहीं है, किंतु फिर भी अनुच्छेद उन्नीस एक आ के तहत भारतीय प्रेस को स्वतंत्रता होती है। भारतीय संविधान में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान किसमें है? तो अनुच्छेद 19 में है। आप साथियों बताइएगा कि अनुच्छेद उन्नीस एक आ में क्या है, किस आधार पर, किस आधार पर प्रेस को स्वतंत्रता मिलती है। आगे बताइएगा, स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में बिना हथियार के शांतिपूर्ण ढंग से इकट्ठा होने की स्वतंत्रता के अंतर्गत नहीं आता है घेराव अफसर जो अपना कर्तव्य नहीं निभाते हैं। आप किसी अधिकारी वगैरह को ना घेरने लग जाइएगा कि घेर करके पीटने लग जाइए, ठीक है, अपराध हो जाएगा। साथियों, यदि ज्ञानालय पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और यदि वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक तो कर दो यार, और इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लीजिए ज्ञानालय के इस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ करके, और अगर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो प्लीज़ ज़रूर शेयर करिए। आगे देखिएगा, नागरिक की विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है अवांछनीय आलोचना के कारण। अब कोई आलोचना आपकी कर दिया तो आप कह दीजिए क्या कि इसकी अभिव्यक्ति कैसी ऐसी हो गई कि हम जो है ऐसा कर दें, इसकी अभिव्यक्ति की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई है, इसकी अभिव्यक्ति बढ़ गई है, इसकी तुरंत स्वतंत्रता को बाधित करिए, तो प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है, ठीक है। आलोचना किसी की भी की जा सकती है, लेकिन एक सीमा तक गाली मत दीजिएगा। व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है अनुच्छेद 21। अनुच्छेद उन्नीस एक डी के अनुच्छेद 21 से मिलाकर पढ़ने पर क्या प्राप्त होता है? एकांतता का अधिकार प्राप्त होता है। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान के अंतर्गत क्या सम्मिलित है? तो धर्म के प्रचार करने का अधिकार सम्मिलित है, सिखों को कृपाण धारण करने का अधिकार सम्मिलित है, और राज्यों को समाज सुधारक विधि के निर्माण करने का अधिकार है। ये धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत आएंगे तीनों। आगे देखिएगा, संविधान के अनुच्छेद 25 के अनुसार धर्म स्वतंत्रता का अधीन, स्वतंत्र का अधिकार अधीन है सार्वजनिक व्यवस्था और स्वास्थ्य और सदाचार के अधीन है, ठीक है साथियों। सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो यह 25 में कहा गया है। अनुच्छेद 254 का संबंध किससे है? धार्मिक स्वतंत्रता से है। तो यहाँ पे 254 रखे हैं, 254 नहीं होगा, यहाँ पे 25 होगा साथियों।
ठीक है, आगे लिख देखिएगा, सम सुमेलित है आ और बा। यहाँ पर आ है यानी कि जो है अनुच्छेद और बा है यानी कि उसके बारे में प्रावधान। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अनुच्छेद तेईस में क्या कहा गया है, मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम पर प्रतिबंध। इसका मतलब यह है कि किसी व्यक्ति को अगर आप पकड़ लिए हैं तो उसके साथ दुर्व्यवहार करिए और उससे जबरन कोई व्यापार करवाइए, उससे कोई काम करवाइए, तो यह क्या होगा, अपराध होगा। दूसरा चीज़ चौबीस में कहा गया है, कारखानों में यदि बालकों को नियोजित करते हैं आप तो वह क्या होगा, अपराध होगा। आप जो है किसी भी बालक को यदि वह पढ़ने की उम्र में है, बारह वर्ष के चौदह वर्ष से कम है, तो उसको आप नहीं रख सकते हैं। ठीक है, अनुच्छेद पच्चीस धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता की बात करता है। ठीक है, यहाँ पर भी हमने आपको बता दिया था। आगे देखिएगा, सही सुमेलित है, मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का निषेध करता है, आपने ऊपर ही पढ़ लिया। आगे देखिएगा, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण कौन करता है, तो अनुच्छेद उनतीस करता है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है वो अनुच्छेद बत्तीस में दिया गया है। अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित एवं संचालित करने का अधिकार जो दिया गया है वो कौन सा अनुच्छेद है जो ऐसा संरक्षण प्रदान करता है, तो शिक्षण संस्थाओं की स्थापना के लिए अनुच्छेद तीस है। भारतीय संविधान, जैसे इसमें कह सकते हैं कि मदरसा को, गुरुकुल को या आदि को, भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत परावर्तित किया जा सकता है मौलिक अधिकार को, अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत। ठीक है, क्या कराया जा सकता है, यदि आपके मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है तो आप कोर्ट में जाएंगे और कोर्ट में जाकर के आपके मौलिक अधिकारों का जो हनन हो रहा है उसको क्या कर सकते हैं, परावर्तित करा सकते हैं, यानी कि उसको सही से अपने अधिकार को प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखिएगा, मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है, तो न्यायपालिका। न्यायपालिका में भी कौन, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। ठीक है, आगे देखिएगा, सही कथन है, कौन कौन से सही कथन है, के एम मुंशी का प्रारूप बनाने वाली समिति के एक सदस्य थे। के एम मुंशी संविधान का प्रारूप बनाने वाली समिति के एक सदस्य थे, तो ये बात सही है साथियों। पहले तो ये के एम मुंशी ही अध्यक्ष भी थे, लेकिन बाद में जो है इस सदस्य बन गए जब अंबेडकर अध्यक्ष बने तो। आगे देखिएगा, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान स्वीकार किया गया, तो ये बात सही है। ये भारतीय जन, जनता के द्वारा नहीं, अप्रत्यक्ष रूप से भारतीय जनता के द्वारा स्वीकार किया गया, जो कि हमारे संविधान में लिखा भी गया है, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से भारत के जनता के प्रतिनिधियों के द्वारा ही इसे स्वीकार किया गया था।
जो कि संविधान सभा में थे, तो इसलिए संविधान सभा के द्वारा स्वीकार किया गया। आगे देखिएगा, बलवंत राय मेहता समिति का रिपोर्ट जो उन्नीस सौ सत्तावन में आया द्वारा पंचायती राज की संस्तुति की गई, तो ये भी बातें सही हैं। आगे देखिएगा, नागरिकों के मौलिक अधिकारों का संरक्षक तथा भारत के संविधान का अभिभावक माना जाता है किसे? उच्चतम न्यायालय को। हमने ऊपर ही आपको बता दिया कि अनुच्छेद बत्तीस के तहत कोई भी अपने अधिकार का हनन अगर हो रहा है तो उसको प्राप्त करने के लिए अपने अधिकार को जा सकता है अनुच्छेद बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट में। डॉक्टर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा किसे कहा गया? तो हमने आपको पहले ही बता दिया था, अनुच्छेद बत्तीस है। साथियों कुछ भी नहीं है संविधान में, ये जान लीजिए संविधान इतना आसान है, केवल एक दो बार पढ़ लीजिए पूरा का पूरा आपको रट जाएगा। साथियों केवल आप इतना मेहनत करिए कि जितना भी हमको कंटेंट मिल रहा है वो हम पढ़ते जाएं, पढ़ते जाएं, वीडियो देखते जाएं, जितना भी हम दे रहे हैं उसी से आपका कल्याण हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी ले रहा हूं कि सारे क्वेश्चन इसी से आएंगे, इससे बाहर कहीं नहीं जाएंगे। आप केवल पढ़ करके तो देखिए, सारे वीडियो देख करके तो देखिए, जो पीडीएफ मिल रहा है उसको पीडीएफ को निकलवा लीजिए, जो ये हम आपको पढ़ा रहे हैं उसको एक दो बार देख लीजिए, बस इसी से काम हो जाएगा, बहुत ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं है। आगे देखिएगा, कथन ए, संविधान के अनुच्छेद बत्तीस को डॉक्टर अंबेडकर ने इसकी आत्मा कहा था, बात सही है। कारण है अनुच्छेद बत्तीस मौलिक अधिकारों के अतिक्रमण के विरुद्ध प्रभावी उपचार का प्रावधान करता है, ये भी बातें सही है, तो दोनों सही है और स्पष्टीकरण भी सही हो रहा है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय जारी कर सकता है हैबियस कार्पस या बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब यह होता है साथियों, जो किसी भी व्यक्ति को बंदी बना करके रखा गया हो और वह कोई भी अपराध भी ना किया हो तो उसको प्रत्यक्ष रूप से क्या कहेगा सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय या सुप्रीम कोर्ट क्या कहेगा कि उसको हमारे पास जो है भेजिए, हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से करिए। आगे देखिएगा, सही सुमेलन इस प्रकार है। मौलिक कर्तव्य का है, तो मौलिक कर्तव्य जो है वो संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है, वह केशवानंद भारती के केस के द्वारा इस ये अधिकार प्राप्त किया। इंसानों के अनैतिक व्यापार का निषेध जो किया गया साथियों, वह संविधान के अनुच्छेद तेईस में किया गया। आगे देखिएगा, दो सूचियां दी गई हैं जिनका मिलान भी सही है। उपाधियों का निषेध जो है वह अनुच्छेद अठारह में दिया गया है। अब आप कहेंगे उपाधियां मतलब क्या होता है? उपाधियों मतलब वही होता है जो स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले आप देखते थे महाराजाधिराज, इतना ये वो फलाना ढमका, राज राजपूत, तो ये सब तरह से जो तरह तरह के अपने सामने लगाते थे, उपाधियां होती थी, राजकुमार, तो इन सब चीज़ों को क्या किया गया, ख़त्म कर दिया गया। और जो उनका टाइटल है, जैसे राजपूत है तो ये तो लगा सकते हैं, लेकिन जो उनका ऐसा कुछ पूरे समूह से अलग बनाता था, व्यक्ति को विशेष बना देता था, उस चीज़ का अंत करने का काम किया गया है अनुच्छेद अठारह के तहत। ठीक है, आगे देखिएगा, धार्मिक मामलों के निषेध की स्वतंत्रता अनुच्छेद 26 में दी गई है। धार्मिक मामले जो हैं उन पर उनके प्रबंध की स्वतंत्रता जो दी गई है वो अनुच्छेद 26 में दी गई है। अल्पसंख्यकों की भाषा के संरक्षण का अधिकार जो दिया गया है 29 में दिया गया है। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 21 ए में दिया गया है। साथियों आपको ये बताना होगा कि उपाधियों का जो निषेध किया गया, उपाधियों का जो अंत किया गया, वो तो उन्नीस सौ, सॉरी, वो तो अनुच्छेद 18 में है, लेकिन फिर भी उपाधियां भारत सरकार देती है, तो वह किस किस क्षेत्र में देती है, इसको आप कमेंट बॉक्स में करेंगे कमेंट। संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया किस केस ने? केशवानंद भारती। आगे, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना यानी मूल ढांचे, बुनियादी ढांचा का सिद्धांत प्रतिपादित किस केस में किया था? तो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मुकदमे में किया था। संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? कानूनी अधिकार है, विधिक अधिकार है, न्यायिक, <coughs> इस तरह से कर सकते हैं आप, इसको मौलिक अधिकार नहीं कह सकते हैं साथियों। पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन बाद में इसको क्या किया गया, कानूनी अधिकार या विधिक अधिकार बना दिया गया। संपत्ति के मूल अधिकार का लोप जो किया गया है वो कब किया गया? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा किया गया। वर्तमान समय में भारतीय संविधान के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार एक क्या है? विधिक अधिकार है, वैधानिक है या कानूनी अधिकार है। आगे देखिएगा, भारतीय संविधान प्रदान करता है, सॉरी नहीं प्रदान करता है, समान आवास का अधिकार। यहाँ पे समान अवसर का अधिकार तो मिलता है, लेकिन समान आवास का अधिकार नहीं मिलेगा। अवसर तो आपको दिया जाएगा समान, लेकिन सभी के पास समान आवास हो तब तो सभी लोग कहेंगे कि हमको अंबानी जैसा ही आवास चाहिए, तो फिर कैसे हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। आगे देखिएगा, भारतीय संविधान के समानता का अधिकार जिन पांच अनुच्छेदों द्वारा स्वीकृत है वे अनुच्छेद क्या हैं? फिर वही समानता का अधिकार आ गया, चौदह से अट्ठारह। भारतीय संविधान में नागरिकों को नहीं दिया गया है सूचना का अधिकार। सभी व्यक्तियों को प्राप्त है विधि के समक्ष समान संरक्षण का अधिकार। साथियों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सूचना का अधिकार जो है ये भारतीय संविधान में जो है नागरिकों को ये सूचना पाने का अधिकार दिया <coughs> गया है, ये कानूनी अधिकार के तौर पे बाद में जोड़ा गया, ठीक है, संविधान में नहीं किया गया था, बाद में इसको दिया गया है। भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है किसका? व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के लिए, ठीक है, व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता के अधिकार का जो है दावा नहीं कर सकता है ब्रिटिश नागरिक। आगे देखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्यता दी है आवास के अधिकार का, विदेश यात्रा के अधिकार का, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय ने इसको शामिल किया है किसमें? मौलिक अधिकार के रूप में कि आवास सबके पास होना चाहिए। इसलिए आप देखते होंगे सरकार क्या करती है, फ्री में आवास देती है, बनवाती है और फ्री में आवास दे देती है। लेकिन बुद्धिमान जी <clears throat> जो हैं क्या करते हैं, उसको उसको किराए पे उठा देते हैं और फिर जाके झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं।
आगे देखिएगा, किसी को राष्ट्रगीत गाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि इससे वाक्य और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का क्या हो जाएगा? उल्लंघन हो जाएगा। हम कुछ नहीं अभिव्यक्त करना चाह रहे हैं, आप ज़बरदस्ती उसको अभिव्यक्त नहीं करवा सकते हैं। और हम अभिव्यक्त करना चाहते हैं तो हमारी अभिव्यक्ति की आज़ादी है, हम उसको अभिव्यक्त करेंगे जिससे कि आपका नुकसान ना हो रहा हो, उस हद तक हम अभिव्यक्त करने के आज़ाद हैं। आगे देखिएगा, इससे अंतःकरण की और धर्म की अबाध रूप से आचरण प्रचार करने की स्वतंत्रता के अधिकार का भी उल्लंघन होगा। राष्ट्रगीत गाने के लिए किसी को बाध्य करने वाला कोई विधिक उपबंध भी नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से आप किसी को <coughs> बाध्य नहीं कर सकते हैं। आगे देखिएगा, विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। कोई भी विदेशी नागरिक आए और यहाँ पे उल्टा सीधा बकने लग जाए, ये तो भारत ऐसा है, तो भारत के प्रधानमंत्री ऐसा कर गए हैं, वो तो तुम जब जानते नहीं हो, तो ये सब हमारे राष्ट्र के अखंडता के लिए क्या हो जाएगा, ये खतरा पैदा करेगा। तो सबको ये आज़ादी नहीं है। भारत में केवल नागरिकों को उपलब्ध है, तो वह क्या क्या अधिकार उपलब्ध है केवल और केवल नागरिकों को? तो भेदभाव के विरुद्ध अधिकार, किसी के साथ भेदभाव नहीं होगा। देश भर में स्वतंत्र रूप से भ्रमण करने का अधिकार होगा और चुनाव लड़ने का अधिकार होगा। बाहर का कोई आकर के नहीं चुनाव लड़ता, आप जानते हैं। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त वह अधिकार जो गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है, तो वह है संवैधानिक निराकरण का अधिकार। यानी कि किसी व्यक्ति को यदि किसी केस में फंसा दिया गया है तो वह क्या करेगा, वो निराकरण करने के लिए उसके पास अधिकार होगा कि हमारा निराकरण किया जाए, हमें सही रूप में फंसाया गया है या गलत रूप में फंसाया गया है, हमारे केस को देखा जाए, तो इसका अधिकार उसके पास होगा कि वो कोर्ट में जा सकता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद शब्द को जिन कार्य के लिए समान वेतन को मौलिक अधिकार परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई है, वे अनुच्छेद 14 से 16 तक हैं। किसके? इसमें है समाजवाद शब्द, जो कि समानता लाने का बात करता है, समान वेतन और मौलिक अधिकार में इसको करता है। लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता का प्रत्याभूत प्रदान करने वाला जो अनुच्छेद है वो है सोलह एक दो। भारतीय संविधान मान्यता देता है किसका? धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को। छह वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार है, मूल अधिकार। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया एक अप्रैल 2010 को। ठीक है साथियों, आगे देखिएगा, कथन दिया गया है, राज्य छह से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा। ये बात सही है। एक प्रजातांत्रिक समाज में शिक्षा का अधिकार मानवाधिकार के रूप में विकास के अधिकार की व्याख्या के लिए अपरिहार्य है, ये भी बात सही है। तो ये और आर दोनों सही है और स्पष्टीकरण भी इसका हो जा रहा है। वह अधिकार जो राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है, वो कौन सा अधिकार है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता या जीवन का अधिकार। आपके जीवन को कोई नहीं छीन सकता, आपके जीवन का अधिकार कोई नहीं छीन सकता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द में कौन-कौन से लोग शामिल हैं, तो उसमें ध्यान दीजिएगा, हिंदू शब्द में शामिल कौन-कौन से हैं। उसमें है हिंदू में जैसे सनातन धर्म है, और हिंदू में हिंदू भी आप कह सकते हैं कि जिसको आप हिंदू मानते हैं, बौद्ध हैं, सॉरी, और इसके बाद बौद्ध हैं, और इसके बाद जो है जैन हैं, और इसके बाद कौन है आपके सिख हैं। सिख, बौद्ध, जैन ये शामिल हैं हिंदू में, पारसी नहीं शामिल है। ठीक है साथियों, भारत के किसी धार्मिक संप्रदाय या समुदाय को यदि राष्ट्रीय स्तर पर अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा दिया जाता है तो वह निम्न विशेष लाभों का हकदार हो जाता है। यह अल्पसंख्यक समुदाय विशेष शैक्षिक संस्थानों की स्थापना कर सकता है और संचालन भी उसका कर सकता है। कोई भी अगर अल्पसंख्यक का दर्जा प्राप्त किया है, यह संप्रदाय, समुदाय या प्रधानमंत्री के 15 पॉइंट कार्यक्रमों का लाभ प्राप्त कर सकता है। किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। यह किसमें कहा गया है? अनुच्छेद 20(3 में कहा गया है कि आप अपराधी हो ऐसा कहो तो ऐसा आपको नहीं कहने के लिए कोई बाध्य कर सकता है। दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्त को दोहरे दंड या स्व अभिशंसन के संरक्षण प्रदान करता है, तो यह है अनुच्छेद 20। एक इंटरेस्टिंग बात बताएं साथियों, ये दोहरे दंड वाली जो बात आ जा रही है, अभी अभी कुछ समय पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने एक केस को देखा है जिसमें बिजली चोरी के मामले में कुछ कई कई केसेज लगा दिए गए और उस केसेज में जज साहब ने, जो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से जो है जज साहब ने क्या किया, उसमें 2 साल का सज़ा दिया और उसमें लगभग लगभग क्या थे, कई केसेस थे, लगभग हमें लगता है कि उसमें 10 केसेस थे। तो 10 केसेज में 2 साल की सज़ा दी गई। अब 10 केसेज में 2 साल की सज़ा जो दी गई है और उसमें जेल की सज़ा दी गई। अब जेल की सज़ा जो दी गई, अब आप इसको बताइए कि वह कितने वर्षों तक जेल में रहेगा, तो आप भी कहेंगे कि 10 दूना 20। यही गलती कोर्ट से हो गई। उसने ये नहीं कहा कि ये जो 10 साल का, ये जो 2 साल की सज़ा है दसों केसों में, और ये जो 2 साल की सज़ा जो है केसों में, ये दोनों के दोनों या 2 साल तक जो है दसों के दसों जो है 2 साल तक लगातार स्टार्ट होंगे, यानी कि इनकी सज़ा एक साथ स्टार्ट होगी और 2 साल में ही ख़त्म हो जाएगी, यानी कि दसों केसेज के 2 साल में ही केस खत्म हो जाएगा। ऐसा किया नहीं गया था। वह क्या हो, क्या हो गया, वो 20 साल तक का जेल के लिए चला गया। अब उसमें क्या हुआ, उसको सुप्रीम कोर्ट में उसने केस किया, बाद में इस लाइन को सुप्रीम कोर्ट ने जोड़ा, तब जा करके वो बेचारा रिहा हुआ। तो ऐसा होता है किसी भी एक केस के लिए 2 बार जो है दंड नहीं दिया जा सकता है। वहाँ पर तो दो अलग-अलग केसेस थे, बहरहाल वो तो इससे अलग हो जा रहा है, और लेकिन <coughs> ऐसा एक उदाहरण हमने आपको दिया, थोड़ा इंटरेस्टिंग था इसलिए।
इसको अगर दोहरे दंड की बात करें तो दोहरे दंड का मतलब यह है कि आपने किसी एक को चाटे मार दिए, अब चाटे आपने मारे और चाटे के मारने के बाद आपको कोई कहे कि आपको जेल में रहना पड़ेगा दस साल और इसके बाद फिर आपको फांसी होगी, तो ये दोहरा दंड हो जाएगा। ठीक है, ऐसा आपके साथ कोई नहीं कर सकता, या तो जेल दीजिए या तो फांसी दे दीजिए। विधि की सम्यक प्रक्रिया के सिद्धांत को शामिल किया गया है तो अनुच्छेद इक्कीस में किया गया है। बंदी बनाए गए व्यक्ति को मौलिक अधिकारों की रक्षा प्रदान करने वाला अनुच्छेद जो है वो इक्कीस है, सॉरी बाईस है। आगे देखिएगा, प्रत्यक्ष बंदीकरण अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन माह तक के लिए। वह प्रलेख जिससे किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना गया है वह है बंदी प्रत्यक्षीकरण। यानी कि किसी को आप बंदी बनाकर रखे हैं तो कोर्ट उसको क्या कर सकता है कि उसको हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से लाइए, दिखाइए किस केस में आपने किया है, गलत किया है या सही किया है। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया था। जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निषिद्ध किया गया है भारत के संविधान द्वारा, दस दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा भी और संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा भी किया गया है प्रतिबंधित। <coughs> डॉट डॉट के बिना कर्तव्य के उसी प्रकार है जैसे मनुष्य बिना परछाई के। तो किसके बिना क्या होगा? कर्तव्य उसी प्रकार होगा जैसा कि मनुष्य बिना परछाई के। तो अधिकार के बिना, अधिकार के बिना कर्तव्य जो है वह उसी प्रकार है जैसे मनुष्य बिना परछाई के है। तो इस तरह से साथियों हम लोगों ने तीसरा पार्ट कवर किया, हमें बहुत खुशी हुई आप लोग बने हुए हैं। आप लोगों को बहुत बहुत हम बधाई देते हैं कि आप लोग बहुत जागरूक हैं अपने करियर के प्रति, अपने जीवन के प्रति बहुत सचेत हैं और अपने पढ़ाई के प्रति, अपने माँ बाप के प्रति। आगे भी ऐसे जुड़े रहिए कुछ मिनट तक और आगे देखते हैं साथियों। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का उद्देश्य क्या है? वह है एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना और सामाजिक आर्थिक रूप से न्याय सुनिश्चित कराना और है धार्मिक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना। ठीक है साथियों, हमारा राज्य जो है, एक चीज़ और जानिएगा साथियों, भारत राष्ट्र जो है ये कोई भी धर्म का राज्य नहीं है, यानी कि हिंदू राष्ट्र ना होकर के, ना मुस्लिम राष्ट्र होकर के, यह धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। ठीक है, राज्य की नीति निदेशक तत्वों के बारे में सही कथन क्या है? ये तत्व देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं। इन तत्वों के अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है। हाँ साथियों, इसके बारे में भी आप जान लीजिएगा। इन्फोर्सिएबल का मतलब यह है कि जो नीति निदेशक तत्व हैं, यानी कि 35 के बाद, यानी कि छत्तीस, 36 से लेकर के इक्यावन तक के जो अनुच्छेद हैं, इन अनुच्छेदों में नीति निदेशक तत्व दिए गए हैं। इनको आप किसी भी कोर्ट में ले जा कर के नहीं केस कर सकते हैं कि नीति निदेशक तत्व में ऐसा कहा गया है तो ऐसा सरकार करे ही करे, क्योंकि यह नीति बनाने, बनाते समय सरकार के लिए निर्देश मात्र ही है, बाध्यकारी नहीं है। सरकार ऐसा करने का प्रयास करेगी, नहीं कर पाती है तो उसके लिए आप कोर्ट में जा कर के ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो इस चीज़ को आप जानते रहिएगा। बाध्य कर सकते हैं किस चीज़ को, केवल और केवल मौलिक अधिकार का उल्लंघन जब हो रहा हो 12 से 35 तक का, तब आप कर सकते हैं। आगे देखिएगा साथियों, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में कहाँ पे है? राज्य के नीति निदेशक तत्व में है। भारतीय संविधान के सम्मिलित नीति निदेशक तत्व की प्रेरणा कहाँ से प्राप्त हुई है? तो आयरलैंड से लिया गया है। नीति निदेशक सिद्धांत जो है वह वाद योग्य नहीं है, यानी कि केस नहीं कर सकते हैं आप। आगे देखिएगा, भारत के संविधान के अनुसार देश के शासन के लिए आधारभूत तत्व क्या है? राज्य के नीति निदेशक तत्व जो हैं वो क्या करते हैं? शासन की नीतियों को निर्माण करने के लिए एक आधारभूत तत्वों के रूप में है, आधार तत्व प्रदान करते हैं। समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है, एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत का अंग के रूप में। भारत में पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का अंग है। पंचायती राज प्रणाली आपको जो दिया गया किस अनुच्छेद में दिया गया है वो आप बताइएगा, हम ही बता देते हैं। राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश जो दिया गया अनुच्छेद 40 में दिया गया है। भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन एक नीति निदेशक सिद्धांत के अंतर्गत है। सही सुमेल करना है आपको। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है। अनुच्छेद 41 कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार है। अनुच्छेद 44 जो है वो समान नागरिक संहिता की बात करता है साथियों, जो कि हमारे न्यूज में काफ़ी ज़्यादा आता रहता है। और इसके बाद 48 है जो कि कृषि और पशुपालन का गठन से संबंधित है। आगे देखिएगा, कथन है मनरेगा दर हर परिवार, यहाँ पे हर परिवार होगा, हर परिवार के कम से कम एक सदस्य को 100 दिन का रोजगार दिलाने का प्रावधान करता है। और इसके बाद है रोजगार का अधिकार जो है भाग 3 में प्रविष्ट है। तो यह क्या है, ये सही है, परंतु आर गलत है। रोजगार पाने का अधिकार कहाँ पे दिया गया है आप जान रहे हैं कि नीति निदेशक तत्व में दिया गया है। आगे देखिएगा, भाग 4 में दिया गया है। आगे देखिएगा, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का सही सुमेलन कौन सा है? तो यह अनुच्छेद इक्यावन जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संवर्धन से संबंधित है। अनुच्छेद इकतालीस क्या है? काम, शिक्षा या लोक सहायता पाने के अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद तिरालीस का उद्योगों के प्रबंधन में कर्मकारों के भाग लेने का अधिकार देता है। अनुच्छेद अड़तालीस का पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। भारत की विदेश नीति संबंधित है अनुच्छेद इक्यावन से। संविधान के जिन के शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है, संविधान जिनके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है तो वो कौन कौन से लोग हैं? वो बच्चे हैं और स्त्रियां हैं तथा जनजातियां हैं। इनके शोषण के विरुद्ध जो है उनको अधिकार दिया गया है, इनका शोषण न होने पाए उसके लिए संविधान में प्रावधान किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व मद्य निषेध, गौ संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण है। ये सभी क्या हैं साथियों? ये नीति निर्देशक तत्व हैं। आप जानते हैं कि मदिरा का निषेध भी होता है और बिक्री भी होता रहता है, तो यह अभी मौलिक अधिकार होता कि मद्य निषेध होगा तो पूरी तरह से फोर्सेबल हो जाता और इसमें क्या होता, कोर्ट पूरी तरह से प्रतिबंधित ही कर देता, लेकिन बिक भी रहा है और प्रतिबंधित भी है। गौ संरक्षण, आपको ये पता है कि गायों का संरक्षण भी किया जा रहा है और गायों का वध भी हो रहा है, तो उसमें कानून बनाया जाएगा, ये होगा वो होगा, तो उसमें कुछ शर्तों के साथ उसको भी परमिट कर दिया जाता है। पर्यावरण संरक्षण, आपको पता है कि पर्यावरण संरक्षण भी हो रहा है और पर्यावरण का बलि भी चढ़ रहा है, पेड़ काटा भी जा रहा है और उसके बाद जो है पेड़ क्या किया जा रहा है, लगाए भी जा रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं जो नीति निर्देशक तत्वों में रहती हैं, उनका क्या किया जाता है, उनको संरक्षित करने का प्रयास किया जाता है, लेकिन बाध्यकारी रूप में नहीं। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत मौलिक अधिकारों से भिन्न है। क्या है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत मौलिक अधिकारों से भिन्न है, क्योंकि नीति निर्देशक सिद्धांत परिवर्तनीय नहीं होते हैं, जबकि मौलिक अधिकार परिवर्तनीय होते हैं। ठीक है साथियों, आगे देखिएगा। गांधीवादी सिद्धांत जो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में प्रतिबंधित होते हैं, कौन से? ग्राम पंचायतों को संगठित करना, ग्राम क्षेत्रों में कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित करना, ये सभी क्या हैं? गांधीवादी सिद्धांत जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में प्रतिबंधित हैं, प्रतिबिंबित हैं, सॉरी। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में से वह जिसके बारे में संविधान शांत है यानी मौन है, तो प्रौढ़ शिक्षा के बारे में, बच्चों की शिक्षा के बारे में तो बात करता है लेकिन प्रौढ़ शिक्षा के बारे में मौन है। ठीक है, आगे देखिएगा साथियों, ज्ञानालय को अभी भी अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए साथियों, इससे हमारा मनोबल बढ़ेगा और आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो और कंटेंट लाने का प्रयास करेंगे। टेलीग्राम पर अगर नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, ये आपका लिंक है और इस लिंक के माध्यम से आप जुड़ जाएंगे तो ये जो पीडीएफ हम आपको पढ़ा रहे हैं तो इसको आप वहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आगे देखते हैं साथियों, राज्य का नीति निदेशक तत्व या सिद्धांत जो संविधान में बाद में जोड़ा गया वह कौन सा है? मुक्त कानूनी सलाह। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है सूचना का अधिकार। नीति निदेशक तत्व है समान नागरिक संहिता। राज्य के नीति निदेशक तत्वों में है क्या है? राज्य सुनिश्चित करेगा या करने का प्रयास करेगा कि पुरुष और स्त्री की समान कार्य है तो समान वेतन दिया जाए, लेकिन अगर नहीं होता है तो उसके लिए बाध्य नहीं किया जाता। जीविकोपार्जन हेतु पर्याप्त साधन भी समान रूप से दिए जाएं, इसका भी अधिकार होगा। लेकिन ये क्या होगा? ये नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत होगा, ये पूरी तरह से बाध्यकारी नहीं होगा। काम हेतु न्याय संगत और मानवोचित दशाओं में रहें। ठीक है साथियों, आगे हम लोग देखते हैं, बहुत करीब आ चुके हैं हम लोग और धीरे धीरे हम लोग इस वीडियो के, इस सेशन के अंत की तरफ बढ़ रहे हैं। काम हेतु न्याय संगत और मानवोचित दशाओं में रहें, यानी कि जहाँ पर भी काम करने जाती हैं महिलाएं वहाँ पर क्या हो, एक ऐसा परिवेश हो जो महिलाओं के लिए सुटेबल हो। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा के अनुसार अदा किया जाता है। किसने कहा था? तो के टी शाह ने कहा था। किसके लिए कहा था? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के लिए कहा था कि बैंक का ऐसा चेक है जो बैंक सुविधा के अनुसार दिया जाएगा। जैसे बैंक में कभी-कभी आप जाते हैं, कुछ ज़्यादा पैसा की डिमांड करते हैं तो बैंक के पास नहीं होता तो कम ही देता है। उसी प्रकार ये भी है कि अगर इसके पास, सरकार के पास उतनी सुविधा नहीं है तो वह नहीं दे सकता है और उसके ना देने पर आप मांग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य पे हम लोग आते हैं <clears throat> जो कि भाग चार का ए है। भारत का प्रभुत्व, प्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को रखा गया है तीसरे स्थान पर। भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन विधेयक द्वारा मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया अनुच्छेद इक्यावन ए में, भाग चार ए में। यहाँ पर मूल कर्तव्य भाग चार ए है। ठीक है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति पर। संविधान में मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया कब? उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। आगे ध्यान दीजिएगा, भारत में संविधान का वह भाग जिसमें मौलिक कर्तव्य उल्लिखित है तो भाग चार का, हमने आपको पहले ही बताया। भारतीय नागरिकों के लिए दस मूल कर्तव्य संविधान में जोड़े गए बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल हैं तो वह है अनुच्छेद, भारतीय संविधान में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य जो शामिल हैं वह है अनुच्छेद इक्यावन ए में, का में। यहाँ पर जो बावन रख दिया गया है तो ये गलत है साथियों, अनुच्छेद इक्यावन का में होगा।
ठीक है, आगे देखिएगा, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित कथन कौन-कौन से हैं उनको आप छांटने के लिए यहाँ पे देखें। मौलिक कर्तव्य से संबंधित हुए हैं, उन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से ही बढ़ाया जा सकता है। अस्पष्ट विधियों की व्याख्या के लिए उनका उपयोग किया जा सकता है। किसी विशिष्ट कर्तव्य का पालन करना संवैधानिक कानून के क्षेत्र में आता है जिसे न्यायालय निश्चित करता है। आगे देखिएगा, भारत में मौलिक कर्तव्य है हमारी मिली-जुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, ये मौलिक कर्तव्य हमारी है। ठीक है, एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में सम्मिलित क्या-क्या है? एक नागरिक है उसके मूल कर्तव्य में क्या-क्या सम्मिलित है, तो उसको यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना, उसका संवर्धन करना, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में जो प्रेरित हुए उच्च उच्च आदर्श थे उनको संजोए रखना, उनका पालन करें, और वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद, ज्ञानार्जन, सुधार की भावना का विकास करें। भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों में सम्मिलित है देश की रक्षा करना, राष्ट्र की सेवा करना, हमारी सामाजिक सांस्कृतिक गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना और उसका परिरक्षण करना, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना, हिंसा से दूर रहना। ऐसा नहीं कि आप लोग जो है कोई प्रदर्शन कर रहे हैं, रोजगार की मांग कर रहे हैं और ट्रेन और रेलवे को ही फूंक दीजिए, बस को फूंक दीजिए, ये गलत होगा। ऐसा आपके मौलिक कर्तव्यों में कहा गया है। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्यों में सम्मिलित है मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत की रक्षा करें, वैज्ञानिक मनोदशा के मनोदशा और खोज की भावना का विकास करें, वैयक्तिक और सामूहिक कार्यकलापों के सभी क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए प्रयत्नशील रहें। भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है वन्य प्राणी का संरक्षण करें, जीवों पर दया करें। भारत के प्रत्येक नागरिक का मूल कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार शामिल है। अनुच्छेद इक्यावन का में सही कथन है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का भाग नहीं है, तो ये बात सही है क्योंकि ये भाग चार का है। भारतीय संविधान के भाग चार का में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं, तो बात सही है। अनुच्छेद इक्यावन एक प्रत्येक नागरिक के मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या करता है, तो ये भी बात सही है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कितने दिए गए हैं, तो ग्यारह दिए गए हैं, एक बाद में जोड़ा गया था। दस बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। भारतीय संविधान के भाग चार का में वर्णित है मूल कर्तव्य। राष्ट्रीय ध्वज का आदर करना, भारत के सभी लोगों के मध्य भाईचारे का भाव विकसित करना, हमारी समग्र संस्कृति की मूल्यवान धरोहर जो है उसकी रक्षा करना, ये हमारे मौलिक कर्तव्य के भाग हैं।
सही सुमेलित है। अब यहाँ पर आपको दिया गया बहुत इजी चीज़, संविधान के भाग और उसके वो दिया गया है। तो यहाँ पर भाग एक नहीं दिया गया, तो यहाँ आपको भाग, <clears throat> भाग एक हम बताते हैं कि यहाँ पर भाग एक में क्या दिया गया है, राज्य एवं संघ राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है। ठीक है, दूसरे भाग में क्या दिया गया है, नागरिकता दिया गया है। तीसरे में मूल, मूल अधिकार दिया गया, चौथे में नीति निर्देशक तत्व दिया गया है और चार का में क्या दिया गया है, मौलिक कर्तव्य दिया गया है। ठीक है, तो आइए आगे देखते हैं और आखिरी लाइन देखते हैं साथियों। भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, यह उपबंध किया गया है, मूल कर्तव्य में किया गया है। तो साथियों, मुझे बहुत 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 खुशी हो रही है कि आप आखिरी तक वीडियो देखें। आपको यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत मैं धन्यवाद देता हूं कि आप इस वीडियो को आखिरी तक देखे हैं। मुझे ये पूरा विश्वास भी है कि आपको यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया साथियों तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ज्ञानालय को यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए तो ज्ञानालय को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर ये पीडीएफ आपको आसानी से मिल जाएगा और वहाँ से पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो इस तरह से यह आज का सेशन रहा और ये सेशन कैसा लगा तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और उम्मीद करते हैं साथियों कि यह सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा और ये आपको उस कुछ जो डर था उससे भी काफ़ी बाहर निकाला होगा, जिससे आप हमेशा डरे रहते थे कि इसको हम कैसे कवर करें कि एक ही वीडियो में कवर हो जाए। तो मैं एक घंटे के अंदर में ही चार पांच टॉपिक को कवर कर दिया हूँ, इसमें कुछ छोड़ा भी नहीं हूँ। वनडे का कोई भी एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में इससे सारे के सारे क्वेश्चन हंड्रेड प्रतिशत क्वेश्चन फंसने की गारंटी हमारी है। तो इसको प्लीज़ साथियों अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और आप लाइक भी करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साथियों जय हिंद, नमस्कार, धन्यवाद।